तीसरा समिट, भारत ने तीसरी बार इस समिट का ऑर्गेनाइजेशन किया है। वर्चुअल समिट है और बेहद इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि एक प्रतिबद्धता, एक कमिटमेंट दिखाता है भारत का Global South के देशों के प्रति। तो ये जो है उसमें 2022 में जब भारत ने पहली बार ये समिट किया तो क्या हुआ? वर्चुअल समिट उस समय हुआ जब पूरी दुनिया कोविड के बाद की आर्थिक और मानवीय त्रासदी के हालात से गुजर रही थी। लेकिन सबसे ज्यादा प्रभावित देश कौन से थे? Global South के, क्योंकि Global South जो है उस अभी भी सबसे ज्यादा अगर देखें तो प्रभावित है कई तरह की चीजों से, गरीबी से, इन सब से। और वैक्सीन की जो डिमांड और सप्लाई थी उसमें नॉर्थ और साउथ का जो डिवाइड है, जो बेहद गहरी खाई है, वो बड़ा साफ हो गया। तो भारत ने ऐसे देशों की मदद की। भारत ने उसके बाद निश्चय किया कि अब Global South जो है उसको एक अलग मजबूत आवाज चाहिए और यही वजह है कि ये आ, समिट शुरू हुआ। और तीसरी जो समिट है, जो आ, पीएम ने ये साफ तौर पर कहा है कि अभी ऐसे समय में ये देश मिले हैं जबकि एक अनिश्चितता का माहौल है। अनिश्चितता क्यों? क्योंकि कोविड के बाद के हालात अभी भी हैं, पूरी तरह से प्रभाव से आर्थिक जो हालात हुए उसके बाद उससे देश निकले नहीं है, तो ये अभी भी है। दूसरी तरफ युद्ध चल रहे हैं, उसके भी जो असर है वो Global South पर पड़ रहे हैं और नई चुनौतियां हैं। तो पीएम ने ये कहा कि हम कई चुनौतियों का सामना कर रहे हैं। अब क्लाइमेट चेंज के अलावा health, food security, energy security, सबकी चिंताएं। और पिछली सदी में बने हुए जो रूल्स हैं, जो वर्ल्ड ऑर्डर्स हैं, खासतौर पर वो इशारा शायद इसलिए यूएन के तरफ कर रहे हों क्योंकि उससे उस वक्त भी कुछ हुआ नहीं कोविड के वक्त जब मदद की ज़रूरत थी। तो पीएम ने कहा कि ये ऐसा वक्त है जब साथ आकर इन चुनौतियों से लड़ने की ज़रूरत है और इसीलिए भारत जो है इसमें अब आगे बढ़ा है। तो इसमें क्या है, ग्यारह सत्र हैं इस समिट में। इनॉग्रल के बाद इसके दस सत्र और हुए हैं। इनमें विदेश मंत्रियों का chartering a unique paradigm for global south, अलग रास्ता, स्वास्थ्य मंत्रियों का वन वर्ल्ड वन हेल्थ, युवा मामलों के मंत्रियों का youth engagement for better future, ये बेहद जरूरी है। कॉमर्स या ट्रेड मंत्रियों का trade for development a global south approach, वित्त मंत्रियों का people centric approach for global finance, विदेश मंत्री का एक सेकंड सेशन भी था global south and global governance, ऊर्जा मंत्रियों का sustainable energy solutions for sustainable future, शिक्षा के लिए prioritising human resource development a global south perspective, और पर्यावरण मंत्रियों का बेहद important pathways for progress a global south perspective on mitigating climate change. तो ये सभी चीजें जो हैं बेहद इंपॉर्टेंट Global South के लिए और भारत ने इसकी अगुवाई की है। तीसरा समिट बताता है कि भारत लगातार ये लीडरशिप रोल रखेगा ताकि आवाज आगे तक पहुंचा।